क्या हाल चाल है? ये QUALITY CONTROL AND MANAGEMENT का लेक्चर नंबर वन है, ठीक है। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि क्वालिटी होती क्या है। क्वालिटी अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बोलें तो वो एबिलिटी है प्रोडक्ट की अपने यूज़र को सेटिस्फाई करने की, ठीक है। ऐसे इसके एन नंबर ऑफ डेफिनेशंस हो सकती हैं। सिंपल लैंग्वेज में यही होगी कि जो वो प्रोडक्ट है उसको जो यूज़ कर रहा है उसको वो कितना सेटिस्फाई कर रही है। जितनी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन होगी उतनी अच्छी क्वालिटी होगी, ठीक है। या फिर हम एक परफेक्ट एक स्टैंडर्ड सेट कर देंगे प्रोडक्ट का, फिर उसके कंपैरिजन करेंगे जो हमारी प्रोडक्ट होगी वो कितनी सिमिलर है, जितनी ज़्यादा सिमिलर होगी उतनी अच्छी उसकी क्वालिटी होगी, ठीक है। क्वालिटी की जो टर्म है जनरली हम यूज़ करते हैं एंड यूज़ ऑफ प्रोडक्ट के, मतलब कि जो प्रोडक्ट है वो जब बन जाती है उसके बाद हम चेक करते हैं कि वो कितनी अच्छी क्वालिटी है उसकी, ठीक है। ऐसे तो प्रोडक्शन के भी हर स्टेप में हम क्वालिटी को चेक करते रहेंगे, ठीक है। वही हमारा मेन फोकस हमारा यही होता है कि प्रॉफिट ज़्यादा हो। प्रॉफिट ज़्यादा कैसे होगा? हमारी जितनी अच्छी क्वालिटी होगी, ठीक है। जैसे कि एक बटर है वो फिफ्टीन का भी मिलता है और अमूल बटर फोर्टी का भी मिलता है। अमूल बटर की सेम क्वांटिटी में डबल से भी ज़्यादा प्राइस, बट क्यों? क्योंकि क्वालिटी अच्छी है, ठीक है। तो यही रीज़न होता है कि हर कंपनी चाहती है कि उसकी एक ऑप्टिमम क्वालिटी हो प्रोडक्ट की, ठीक है। नेक्स्ट अब नाइन एम है जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट करते हैं क्वालिटी को, ठीक है। ये आप एक बार पढ़ लो, ठीक है, कौन कौन से होते हैं, ठीक है। तो क्वालिटी मैनेजमेंट क्या होता है? क्वालिटी मैनेजमेंट में कि हम प्लानिंग करते हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है उसके क्या स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को हम असाइन कर देते हैं। हर लेवल के एम्प्लॉय की एक स्पेसिफिक जॉब होगी कि उसको ये ये काम करना है, ठीक है। और भी जो हमने कैसे पूरी क्वालिटी को मेंटेन करके रखना है वो सब हम क्वालिटी मैनेजमेंट में देखते हैं, ठीक है। और QUALITY CONTROL क्या होता है? इसमें हमने जो क्वालिटी मैनेजमेंट में डिसाइड किया होता है उसको इवेल्युएट करते हैं कि वो कितने अच्छे से वर्क हो रहा है। जो हमने डिसाइड किया था कि ऐसे ऐसे हम ये काम करेंगे, इतनी इतनी क्वालिटी होनी चाहिए, इतना इतना ये सब, उसको इवेल्युएट करते हैं हम QUALITY CONTROL में, ठीक है। नेक्स्ट आ गया टाइप ऑफ क्वालिटी। फर्स्ट आ गई क्वालिटी ऑफ डिज़ाइन। जो भी हम स्टैंडर्ड पैरामीटर सेट करेंगे, ठीक है, कि हमारी प्रोडक्ट ऐसी होगी, वो हो जाएगा क्वालिटी ऑफ डिज़ाइन। जब हम उसको मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, प्रोडक्ट को बना रहे हैं, तब उसकी क्या क्वालिटी है वो हो जाएगी क्वालिटी ऑफ कन्फॉर्मेंस। और क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस क्या हो जाएगी, जब वो बन जाएगी उसके बाद वो कैसी परफॉर्मेंस कर रही है वो हो जाएगी क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस, ठीक है। मतलब कि एक बाइक प्रोड्यूसर हैं, ठीक है, एक कंपनी है जो बाइक्स बनाती हैं, उनने डिज़ाइन में कहा कि हम इस तरह से ऐसे रखेंगे कि वो 250 प्लस उसकी स्पीड हो, ठीक है। जब वो बना रहे हैं, जब वहाँ पे टेस्टिंग हो रही है, तब उसमें आ रहा है कि हाँ ठीक है, तो मतलब 200 प्लस जा रही है। और जब एक्चुअल में जब आ, मतलब फील्ड में उसको जो जब कस्टमर यूज़ करेंगे, उसको यू, उसके यूज़र्स होंगे वो चलाएँगे, तब मतलब कितनी आसपास आ रही है वो हो जाएगी क्वालिटी ऑफ, कैसी परफॉर्मेंस कर रही है वो आ जाएगी क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस।
और हमारा मेन मोटिव यही होता है कि जो क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस है और क्वालिटी ऑफ डिज़ाइन है, इन दोनों के बीच में ज़्यादा वेरिएशन ना हो। अब हमको ये पता लग चुका है कि क्वालिटी तीन टाइप की है। उस क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए कुछ कॉस्ट लगेगी, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे एक क्वालिटी इंजीनियर है जोसेफ जुरैन, जो कहते हैं कि quality can not happen by accident. जो क्वालिटी है आपके प्रोडक्ट में एक्सीडेंटली क्वालिटी नहीं आ जाएगी, ठीक है, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अब जो कॉस्ट ऑफ क्वालिटी है, क्वालिटी लाने के लिए अपने प्रोडक्ट में उसको मेंटेन करने के लिए कुछ कॉस्ट लगेगी, वो हो जाएगी दो टाइप की, cost of good quality, cost of poor quality. Cost of good quality में हो जाएगी प्रिवेंशन कॉस्ट और APPRAISAL COST, poor quality में हो जाएगी इंटरनल FAILURE COST और एक्सटर्नल FAILURE COST, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, लाइक आपकी एक इंडस्ट्री है, आप मोबाइल प्रोड्यूस करते हो, ठीक है, काफ़ी मेहनत करते हो, काफ़ी अच्छे मोबाइल प्रोड्यूस करते हो, बट बाय मिस्टेक आपसे थोड़ा पार्ट अच्छे से असेंबल नहीं हुआ है, ठीक है, थोड़ी ख़राबी आ गई उसमें, ठीक है। अब जब वो आपने उसको सेल कर दिया, अब जो कस्टमर है, जो यूज़र है, वो यूज़ कर रहा है, उसको प्रॉब्लम आएगी, वो आपके पास वापस आएगा, वो आपको वारंटी क्लेम करेगा और आपको फ्री का ठीक करना पड़ेगा। जो वहाँ पे आपको फ्री का ठीक करना पड़ेगा उसमें भी कुछ कॉस्ट लगेगी, वो हो जाएगी कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी, ठीक है। और अगर आप पहले ही अच्छे से उसको मेंटेन करके रखते, वो वाला नहीं आन देते डिफेक्ट, तो वो कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी हो जाएगी। अभी हम डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। So first cost of quality आ जाएगी कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी, इसको कॉस्ट ऑफ कन्फॉर्मेंस भी कहते हैं या फिर गुड टाइम स्पेंड भी कहते हैं, ठीक है। ये वो कॉस्ट होती है जो हमको रिक्वायर होती है, जो हमने पैरामीटर सेट किए होते हैं उसके अकॉर्डिंग हमारी जो क्वालिटी हमने मेंटेन करके रखनी है वो कॉस्ट, ठीक है। इसके आगे दो टाइप की होंगी कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी की, प्रिवेंशन और APPRAISAL। प्रिवेंशन कॉस्ट वो होती है जो हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं कि अच्छी मशीनरी आए, ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं एम्प्लॉयज़ को, QUALITY MANAGEMENT सिस्टम की डेवलपमेंट कर रहे हैं, क्वालिटी प्लानिंग कर रहे हैं कि हमें ऐसे ऐसे ये सब करना है, वो जो कॉस्ट यूज़ होगी वो होगी प्रिवेंशन कॉस्ट की हमारा जो फेलियर है वो कम से कम हो, ठीक है। APPRAISAL COST क्या हो जाएगी, जो हम टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, जो प्रोडक्ट बना रहे हैं स्टेप बाय स्टेप चेक कर रहे हैं कि ठीक बन रही है, सैम्पलिंग कर रहे हैं, टेस्टिंग कर रहे हैं, मटेरियल आ रहा है उसकी इंस्पेक्शन कर रहे हैं, ठीक है, वो सब जो कॉस्ट होगी वो हो जाएगी APPRAISAL COST। अब सेकंड आ जाएगा हमारा कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फॉर्मेंस, ठीक है, FAILURE COST या फिर कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी। इसमें क्या कि इसमें वो कॉस्ट लगती है कि हमारी जो प्रोडक्ट है जैसी हम चाहते थे कि ऐसी हो हमारी प्रोडक्ट वैसी नहीं बनी, अब हमको उसको फिक्स करने के लिए कॉस्ट लगेगी, ठीक है। पहला आ गया हमको अंदर ही पता लग गया, समझ लो मोबाइल इंडस्ट्री है, आपने मोबाइल बनाया, ठीक है, आपने ये ये स्पेसिफिकेशन रखी है पूरी सेट की, ठीक है, अपने से पूरी कोशिश की पर नहीं बना, ठीक है। अभी आपने उसको सेल के लिए मार्केट में नहीं भेजा है, अभी आपकी प्रोडक्शन यूनिट पे ही है, आपने तभी देख लिया, इंटरनली देख लिया कि यार इसकी बैटरी तो दो घंटे में ड्रेन हो रही है, हमने बोला है कि six thousand M A H battery है, ठीक है, कि दो दिन निकल जाएँगे, ये तो फेलियर हो रहा है, तो फिर हम जो इंटरनली उसको ठीक करने में जो कॉस्ट लगेगी वो हो जाएगी इंटरनल FAILURE COST, ठीक है। एक्सटर्नल FAILURE COST, ये आप एग्जांपल्स देख सकते हो। एक्सटर्नल FAILURE COST क्या हो गई कि जब हमारी प्रोडक्ट सेल हो चुकी है, अब कस्टमर यूज़ कर रहा है उसको, ठीक है, उसको प्रॉब्लम आ रही है, अब आपने बोला है कि हम वारंटी दे दी है, तो जब वारंटी क्लेम्स होंगे, जो सर्विस रिपेयर कॉस्ट होगी, जो मतलब वापस प्रोडक्ट आके आपको वो कॉस्ट लगेगी, वो फ्री में करना पड़ेगा, ठीक, क्योंकि आपने बोला हुआ है, तो वो सब चीज़ें आ जाएंगी एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट में, ठीक है। तो ये कॉस्ट ऑफ क्वालिटी थी, COQ। I hope आपको समझ आया हो, ठीक है। जैसे इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का ग्राफ था या फिर सीपीएम में कॉस्ट स्लोप का ग्राफ था, वैसा एक इसका भी ग्राफ है। बाकी इसमें QUALITY CONTROL से न्यूमेरिकल आने के काफ़ी कम चांस हैं और कोई इसमें है भी नहीं न्यूमेरिकल, थोड़े बहुत हैं, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं तो मैंने इंक्लूड नहीं किए हैं। ज़्यादातर आपको आप अपने नॉलेज से कर सकते हो और कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो स्टैटिक लाइक किस क्वालिटी इंजीनियर ने क्या इन्वेंट किया था, वैसी चीज़ें आपने पढ़ी होंगी तो वही होंगी, ठीक है। तो वैसे इसमें थ्योरेटिकल ज़्यादा है, आपको मतलब न्यूमेरिकल का पोर्शन इसमें नहीं मिलेगा। inventory में डेफिनेटली EOQ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ब्रेक इवन पॉइंट से भी आ सकता है न्यूमेरिकल, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जो FAILURE COST है, जैसे जैसे हमारी क्वालिटी का लेवल बढ़ने लगेगा FAILURE COST उतनी उतनी कम होने लगेगी। यहाँ पे मैक्सिमम क्वालिटी है और कम से कम सिर्फ इतनी FAILURE COST लगेगी, ठीक है। और जैसे जैसे क्वालिटी का लेवल बढ़ेगा तो प्रिवेंशन कॉस्ट बढ़ने लगेगी। जब इन दोनों की कंबाइंड ग्राफ होगी टोटल कॉस्ट का, ठीक है, वहाँ पे एक, एक पॉइंट होगा ऑप्टिमम जहाँ पे क्वालिटी लेवल होगा और मिनिमम क्वालिटी कॉस्ट होगी वहाँ पे, ठीक है। क्वालिटी प्रोसेस में तीन टर्म्स आती हैं, quality assurance, QUALITY CONTROL and quality engineering. Quality assurance में हमको कॉन्फिडेंस मिलता है कि जो हमारी प्रोडक्ट है, जो इंटरनली मैनेजमेंट है उसको, और साथ साथ में जो एक्सटर्नली जो कस्टमर उस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं उनको कॉन्फिडेंस मिलता है, ठीक है, कि इसकी इतनी क्वालिटी है, इतना हम इस पर रिलाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है टेस्ला, उनके जो ऑनर हैं एलॉन मस्क, उन्होंने जब उनको इतनी एश्योरेंस थी क्वालिटी की, वो गाड़ी के अंदर बैठ के जब उसका डेमो डेमोन्स्ट्रेशन दे रहे थे तो बाहर से AK-47 चलाई थी। उनको पता था कि ये हमारा जो मिरर है उसकी इतनी क्वालिटी है कि वो बुलेट प्रूफ है और वो बुलेट को बियर कर सकता है, तो वो अंदर बैठे थे, ठीक है। तो वैसे ही ये एश्योरेंस होती है अपनी जो प्रोडक्ट होती है उसके ऑनर को, जो मैनेजमेंट है उसको, आ, मतलब ये बिज़नेस में काफ़ी एक अच्छा की पॉइंट होता है कि एश्योर हो गए अगर आप अपनी प्रोडक्ट को और डेमोन्स्ट्रेट करके उस काफ़ी अच्छा मोटा माल कमा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट QUALITY CONTROL में क्या होता है कि हमारा मेन मोटिव यही होता है कि जो क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको हम फुलफिल करते रहें और मेन फोकस होता है इसमें इंस्पेक्शन पे। इंस्पेक्शन कर करके हम क्वालिटी को चेक करते रहेंगे, मेंटेन करते रहेंगे। क्वालिटी इंजीनियरिंग में क्या होता है कि जो हमारी प्रोडक्ट है अगर मतलब उसमें कोई आपने ऊपर नीचे करना है या फिर कोई उसमें चेंज लानी है तो उसके लिए क्वालिटी इंजीनियरिंग करते हैं का प्रोसेस हम करते हैं, ठीक है। कोई इंप्रूवमेंट लानी है, कुछ आपको लग रहा है कि हाँ ये यहाँ पे थोड़ा सा वीक है हमारा प्रोडक्ट, उसको आपने इंप्रूव करना है तो वहाँ पे क्वालिटी इंजीनियरिंग यूज़ होगी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वालिटी एश्योरेंस और QUALITY CONTROL के बीच में डिफरेंस क्या है? ये प्रोएक्टिव होती है, ये रिएक्टिव होती है, ये ब्रॉड प्रोसेस होता है, ये नैरो प्रोसेस होता है। इसका गोल होता है कि प्रिवेंट करे क्वालिटी फेलियर्स, और इसका गोल क्या होता है कि मिस्टेक्स को डिटेक्ट करें और जो उनको है उनको कैसे ठीक करना है हमने, ठीक है। Take place throughout the development process. ये जो क्वालिटी एश्योरेंस का प्रोसेस है ये हम पूरे प्रोसेस में चलता रहता है, ठीक है, डेवलपमेंट में। और ये मैंने आपको बताया था कि QUALITY CONTROL मतलब कि जो एंड प्रोडक्ट है उसका एंड में हम देखते हैं कि क्वालिटी कितनी अच्छी है, वो एंड प्रोडक्ट के रिलेटेड होता है, ठीक है। क्वालिटी एश्योरेंस प्रोसेस ओरिएंटेड होती है और QUALITY CONTROL प्रोडक्ट ओरिएंटेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे दो टाइप के कस्टमर होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल हो गए जो कंपनी का पार्ट होते हैं, ठीक है, जो कंपनी को ही बिलोंग करते हैं, और एक्सटर्नल हो गए जो जिनका कंपनी से कोई लेन देन नहीं है। फॉर एग्जांपल कि एक कंपनी है, वहाँ पे दो यूनिट्स हैं, एक यूनिट से प्रोडक्ट आके नेक्स्ट में जब फॉरवर्ड होगा, ठीक है, जो नेक्स्ट जो वेट कर रहे हैं वो उस कंपनी के कस्टमर हुए, इंटरनल कस्टमर, जब वहाँ से आएगा, वहाँ से उनके पास पहुँचेगा तो वो तभी आगे प्रोसेस को फॉरवर्ड कर पाएंगे, ठीक है, उस तरह से। नेक्स्ट आ गया क्वालिटी सर्कल। इसमें क्या होता है कि मिनिमम थ्री और मैक्सिमम ट्वेल्व मेंबर सर्कल में बैठ के बात करते हैं, जिनका सिमिलर वर्क होता है, सेम काम सेम पेशा होता है, ठीक है, और वो प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच के साथ न्यू इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ बात करते हैं, ठीक है, कि हमारे साथ ये हुआ, ये चीज़ है, ये प्रॉब्लम आ रही है, कैसे टैकल करना है इसको, ये सब मतलब मिल के बात करेंगे, जिससे उनकी ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी। ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या होता है, ब्रेन में एक तरह का स्ट्रॉम आना प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच के साथ, कि एक प्रॉब्लम आपके पास सौ उसके सॉल्यूशंस होंगे इस तरह का, ठीक है। और ये क्वालिटी सर्कल को जो प्रोफेसर थे कोरू इशिकावा, इन्होंने अपनी हैंडबुक में what is total QUALITY CONTROL the Japanese way, इसमें इनने काफ़ी अच्छे से बताया गया था। और जो फर्स्ट कंपनी थी जिसने क्वालिटी सर्कल को यूज़ किया था 1962 में, वो थी Nippon wireless and telegraph company, ठीक है। नेक्स्ट क्वालिटी सर्कल में होता है क्या, जो टीम होती है वो पहले आइडेंटिफाई करती है प्रॉब्लम को, फिर एनालाइज करती है डेटा को, फिर अपने सॉल्यूशंस रिकमेंड करती है और फिर जो अप्रूव हो जाते हैं उन पे वो काम करते हैं, ठीक है। ये हैं कोरू इशिकावा जी। इनकी मेजर डेवलपमेंट थी क्वालिटी डेवलपमेंट में, एक तो क्वालिटी सर्कल जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, second seven quality control tools ये भी इन्होंने दिए थे, और थर्ड फिश बोन डायग्राम। ये तीनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बोलूँगा कि ये आपने भूलना ही नहीं है, ठीक है। JKSSB JE 2021 में क्वेश्चन भी आया था कि प्लानिंग कंट्रोल एंड मैनेजमेंट किसने दिया था, तो वो दिया था जोसेफ जोरैन ने, ठीक है, वो भी हम आगे बढ़ेंगे। उसी तरह से ये तीनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है Edward Deming, doctor W Edward Deming, इनको फादर ऑफ क्वालिटी भी कहते हैं। इनकी क्या कंट्रीब्यूशन थी, Deming cycle, 14 points for transforming management और 7 डेडली डिजीजेस, ठीक है। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितने ये तीन हैं, ठीक है, ये तीन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर ए शेवार्ड थे, इन्होंने 3 स्टेप का दिया था 1939 में। 3 स्टेप्स क्या थे इनके, स्पेसिफिकेशन, प्रोडक्शन एंड इंस्पेक्शन, ठीक है। पहले हम स्पेसिफाई, स्पेसिफिकेशंस रखेंगे कि इस इस तरह की प्रोडक्ट होगी, प्रोडक्शन करेंगे और इंस्पेक्शन करेंगे फिर, ठीक है। इस तरह से ये साइकिल चलता रहेगा। साइकिल आपको पता है ये मतलब कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। जो वॉल्टर ने 1939 में थ्री स्टेप साइकिल दिया था उसको मॉडिफाई किया गया था डिमिंग द्वारा 1950 में, जिसको बोला डिमिंग साइकिल या फिर डिमिंग व्हील। वो था इस तरह का plan, do, check and act, ठीक है। इसको फिर दोबारा मॉडिफाई किया 1986 में पीडीएसए, मतलब कि plan, do, study, study and act, ठीक है। और इसको हम बोलते हैं Shewhart cycle for learning and improvement, ठीक है। पीडीएसए और पीडीसीए में डिफरेंस क्या है, जो पीडीसीए है इसमें हमारी की है चेक करते रहना, ठीक है, और पीडीएसए में है कि हमें स्टडी भी करते रहना, ठीक है। यहाँ पे स्टडी की मतलब क्या रीज़न है जिसकी वजह से हमारी क्वालिटी मेंटेन नहीं हो पा रही है, ठीक है, और स्टडी करके इम्प्रूवमेंट करने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, इसलिए कहीं कहीं पे पीडीसीए को प्रेफर करते हैं, कहीं कहीं हम पीडीसीए को करते हैं। पीडीएसए को हम प्रेफर करते हैं हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशंस में, ठीक है। नेक्स्ट आगे जोसेफ एम जोरैन, जिनकी काफ़ी एक फेमस स्टेटमेंट मैंने आपको पहले भी बताई कि quality does not happen by accident, ठीक है। और जोरैन थे जिनने कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी का एक्सप्लेन किया था। हमने पढ़ा स्टार्टिंग में कॉस्ट ऑफ क्वालिटी COQ दो टाइप की थी, cost of good quality, cost of poor quality, ठीक है। पुअर क्वालिटी का जोरैन ने बताया था। जोरैन की क्या कंट्रीब्यूशन थी, एक पेरेटो प्रिंसिपल और एक जोरैन ट्रियोलॉजी, ठीक है। ये JKSSB JE में आया हुआ था कि quality planning control and improvement किसने दिया था, ठीक है, तो वो जोरैन ने दिया था, ठीक है। पेरेटो प्रिंसिपल हमने एबीसी एनालिसिस में भी पढ़ा था, उसमें क्या था कि 80% वेल्थ हमारी 20% पॉपुलेशन के पास है और 20% पॉपुलेशन के पास और 80% पॉपुलेशन के पास सिर्फ 20% वेल्थ है। उसी तरह से हमारी जो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, जो डिफेक्ट क्रिएट करती हैं, ठीक है, 80% प्रॉब्लम हमारी सिर्फ 20% जो कॉज होते हैं उनकी वजह से 80% प्रॉब्लम होती हैं। सो उन्हीं को हमने आइडेंटिफाई करना होता है, फिर उन्हीं को हमने रिजॉल्व करके अपनी क्वालिटी मेंटेन करनी होती है, इंप्रूव करनी होती है, ठीक है। ये थी जोरैन के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे सेवन QUALITY CONTROL टूल्स, जो कि किसने दिए थे, इशिकावा ने। इशिकावा ने हमें तीन मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस की थी, एक seven quality control, fish bone diagram and third दिया था इन्होंने हमको क्वालिटी सर्कल, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें तीन minimum maximum twelve. So thanks for watching my video. Next lecture में हम और डिस्कस करेंगे QUALITY CONTROL से जो जो इंपॉर्टेंट होगा, और फिर लास्ट लेक्चर में हम एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें हम JKSSB JE के हम पहले एमसीक्यू करेंगे और उसके बाद थोड़े हम ऐसे ही एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर लेंगे जो जिनके चांसेस हैं JKSSB JE में आने के, अगर QUALITY CONTROL से हमको एमसीक्यू उनने फ्रेम करने होंगे, ठीक है।